computer सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
ComputerBasics के इस क्लास में मैं आपको computer के बारे में कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो बहुत कम computer यूज़र को पता होता है। तो हमारा टॉपिक क्या है, what are the classification of computer. Computer के classification को हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। On the basis of classification computers are classified into three category. Classification के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो computer को तीन कैटेगरी में क्लासीफाई किया गया है। वो क्या है classification of computer में? पहला होता है टाइप, सेकंड है साइज और ये थर्ड हो गया पर्पस। तो अगर computer का कोई classification बोलेगा कितने टाइप का होता है तो आपको ये तीन आंसर ही करना है, एनालॉग, डिजिटल, हाइब्रिड। तो अभी ये analog computer क्या होता है? analog computer मेज़रमेंट के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे गाड़ी की स्पीड नापनी हो या फिर पेट्रोल पंप में कितना पेट्रोल गाड़ी में डालना है, इन सभी चीज़ को मेज़रमेंट, किसी का भी ब्लड प्रेशर अगर आपको नापना है तो इन सभी काम को analog computer करता है और ये हमें ग्राफ के फॉर्म में रिजल्ट इस तरह से दिखाता है जिसे समझना बहुत मुश्किल होता है। हॉस्पिटल में भी इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। digital computer की बात करें तो digital computer वो computer होता है जिसमें जीरो वन के फॉर्म में हमें रिजल्ट दिखता है। बाइनरी नंबर का कॉन्सेप्ट ये यूज़ करता है। तो जो भी मेज़रमेंट analog computer करता है उस मेज़रमेंट का रिजल्ट तो ये ग्राफ के फॉर्म में दिखाता है, लेकिन नॉर्मल इंसान को तो ये ग्राफ समझ में आएगा नहीं, इसीलिए उसे नंबर के फॉर्म में कितना क्वांटिटी आप स्पीड किया है या फिर कितना लीटर पेट्रोल गया है, ये सब जो मेज़रमेंट है उसको digital computer क्या करता है, नंबर के फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करके हमें दिखाता है, ठीक है। ये digital computer का काम होता है ताकि हमें समझ में आ सके। hybrid computer की अगर बात करें तो इसमें analog computer और digital computer जो काम कर सकते हैं, इन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है hybrid computer. इसमें क्या होता है कि मेज़रमेंट का काम analog computer कर देता है और उसे रिजल्ट डिस्प्ले करने का काम digital computer करके दिखा देता है। हाइब्रिड में दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम आपको एग्जांपल दें, अगर हम बोले कि एक लीटर पेट्रोल मुझे अपने बाइक में डालना है, ठीक है, तो एक लीटर ये क्या हो गया, क्वांटिटी हो गया। तो इस क्वांटिटी को मेज़र कौन करेगा, analog computer. जब भी पेट्रोल हमारे गाड़ी में भरा जाएगा तो एक लीटर पेट्रोल ही आएगा, ठीक है। अभी एक लीटर पेट्रोल आ गया, उसका अमाउंट कितना हुआ वो ग्राफ के फॉर्म में हमें दिखेगा, वो तो हमें समझ में आएगा नहीं, और ये क्वांटिटी भी हमें ग्राफ के फॉर्म में दिखेगा। तो digital computer क्या करता है, उसी एक लीटर को पेट्रोल को यहाँ पे एक लीटर दिखाएगा, एक लीटर इक्वल टू मान लो अमाउंट अगर हंड्रेड रुपीज़ है तो यहाँ पे जो हंड्रेड रुपीज़ ग्राफ के फॉर्म में दिख रहा था यहाँ पे नंबर के फॉर्म में दिखेगा ताकि हमें समझ में आ जाए।
अब हम बात करते हैं साइज के अकॉर्डिंग computer की। तो computer को साइज के अकॉर्डिंग इन चार पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला होता है micro computer. Micro computer वो computer होते हैं जिनका साइज काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है। इन्हें हम अपने पर्सनल काम के लिए यूज़ करते हैं, इसीलिए इनको हम pc भी कहते हैं। इसे आप कहीं भी छोटे से डेस्क के अंदर भी रख सकते हैं, टेबल के ऊपर भी रख सकते हैं, अपना काम कर सकते हैं। वर्ड फाइल, डॉक्यूमेंट या फिर लेटर किसी को लिखना है, छोटा मोटा जो भी नॉर्मल काम होता है micro computer के ज़रिए करते हैं। फिर चाहे टाइपिंग करनी हो, किसी को फाइल सेंड करनी हो या फिर प्रेजेंटेशन किसी के सामने रिप्रेजेंट करनी हो, तो इन सभी काम को हम micro computer के ज़रिए करते हैं और इसका साइज काफ़ी कम होता है, ठीक है। अभी बात करते हैं mini computer का। तो mini computer का साइज micro computer के मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा होता है। इसमें क्या होता है कि एक से ज़्यादा प्रोसेसर होते हैं, इसीलिए इसका स्पीड भी micro computer के मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा होता है। ये हो गया mini computer. इसका यूज़ हॉस्पिटल या फिर बैंक जैसे ऑर्गेनाइजेशन में किया जाता है mini computer का। अब बात करते हैं mainframe computer की। तो mainframe computer का साइज माइक्रो और मिनी से भी थोड़ा ज़्यादा होता है। इसका स्पीड mini computer से और ज़्यादा होता है क्योंकि इसमें बहुत सारे माइक्रो प्रोसेसर लगे होते हैं। इसका यूज़ और भी बड़े ऑर्गेनाइजेशन में किया जाता है जहाँ पे बहुत जल्दी रिजल्ट चाहिए अगर आपको, तो वहाँ mainframe computer का यूज़ किया जाता है। जैसे हॉस्पिटल हो गया या फिर बैंक हो गया या फिर कोई साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन हो गया जैसे इसरो या फिर नासा, इन सभी जगह में। super computer दुनिया का सबसे फास्टेस्ट computer है। इसकी स्पीड को आप मेज़र भी नहीं कर सकते, ये इतना स्पीड काम करता है जितना ये तीनों नहीं कर सकते। अगर मान लो कोई ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे रिक्वायरमेंट ऐसा है कि आपको एकदम तुरंत रिजल्ट चाहिए, क्विक रिस्पॉन्स चाहिए, वहाँ पे super computer यूज़ होता है। वैसे तो ये चारों computer अलग-अलग जगह पे अपने-अपने काम के लिए यूज़ किए जाते हैं, लेकिन अगर आपको बहुत जल्दी रिजल्ट चाहिए तब आप मेन फ्रेम में जाइए, उससे भी जल्दी चाहिए आप सुपर में जाइए, या फिर मिनी या माइक्रो में भी अगर आपका काम होता है तो आप कर सकते हैं। ये आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है। अब हम बात करते हैं पर्पस के अकॉर्डिंग computer को कितने भाग में डिवाइड किया गया है। टू पार्ट्स में इसे डिवाइड किया गया है। पहला हो गया जनरल, सेकंड हो गया special computer. तो general computer क्या होता है, अगर मान लो आप एक स्टूडेंट हैं या फिर एक छोटा मोटा ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हैं, जनरल काम कर रहे हैं, तब आप general computer खरीदेंगे, ठीक है। आपका पर्पस होगा जनरल काम, अगर आपका पर्पस है तो आपका general computer में भी वो काम आप कर पाएंगे। लेकिन अगर आप कोई बड़ी ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हैं जहाँ पे आपको क्विक रिस्पॉन्स चाहिए, स्पेशल काम को आप कर रहे हैं, वहाँ पे आपका computer खरीदने का पर्पस होगा special computer, क्योंकि आप स्पेशल काम को कर रहे हैं। तो ये हो गए हमारे computer के classification. super computer के बारे में आपको थोड़ा सा और बता दूं, दुनिया का सबसे तेज़ computer super computer है। परम टेन थाउजेंड super computer का नेम है। इसमें अनलिमिटेड स्टोरेज होता है, साथ ही साथ क्विक रिस्पॉन्स की इसमें फैसिलिटी होती है और इसका साइज इतना ज़्यादा होता है कि एक रूम में एक सिस्टम ही इसमें रखा जा सकता है, जबकि इनका साइज सुपर के मुकाबले काफ़ी छोटा होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं SUBSCRIBE कर दीजिए।